Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका SSC CGL का 9 सितंबर के सेकंड शिफ्ट का एग्ज़ाम हो गया है दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 9 सितंबर के सेकंड शिफ्ट के एग्जाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC CGL exam से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि where was the first match of the women's premier league 2023 held, यानी वुमेन्स प्रीमियर लीग 2023 का जो पहला मैच है ना ये कहाँ पर खेला गया था। तो देखिए वुमेन्स प्रीमियर लीग की बात कर ले तो 2023 में जो है इसका जो है ये पहला संस्करण था और पहला संस्करण का जो पहला मैच ही है ना ये आपका मुंबई इंडियंस और गुजरात जायंट्स के मध्य जो वो खेला गया था। और ये जो पहला मैच है ना ये आपका कहाँ पर खेला गया था, तो ये आपका मुंबई के डीवाई पाटिल स्टेडियम में जो वो खेला गया था। तो कहाँ पर खेला गया था ये पूछा गया था, तो मुंबई आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर स्टेडियम पूछ ले कि किस स्टेडियम में खेला गया था, तो ये आपका मुंबई के डीवाई पाटिल स्टेडियम में जो वो खेला गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। अब देखिए डब्ल्यूपीएल से आपका पूछा गया तो आगे के शिफ्टों में भी जो यहाँ से प्रश्न पूछा जाएगा। तो देखिए वुमेन्स प्रीमियर लीग 2023 जिसका जो कि आपका पहला सीजन था और इसका जो फाइनल मैच है ना ये किसके मध्य खेला गया था, तो देखिए फाइनल जो मैच है ना ये आपका मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स के मध्य जो वो खेला गया था। और इसका जो विजेता रहा था यानी 2023 का जो पहला सीजन का जो विजेता टीम रहा था ना वो आपका मुंबई इंडियंस रहा था। और ये जो आपका कौन सा स्टेडियम में खेला गया था, तो देखिए 2023 का जो पहला सीजन है ना इसका जो फाइनल मैच है ये आपका मुंबई के जो है ब्रेबोर्न स्टेडियम में जो वो खेला गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। तो देखिए ये तो आपका 2023 का पहला सीजन हो गया। 2024 में जो आपका दूसरा सीजन खेला गया ना डब्ल्यूपीएल का, इसका जो चैंपियंस टीम रहा है ये आपका रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर जो है इसका चैंपियंस रहा है। वहीं अगर रनर अप की बात कर ले तो ये आपका दिल्ली कैपिटल्स रहा है। यानी अगर 2024 में डब्ल्यूपीएल का अगर पूछा जाए फाइनल मैच किसके मध्य खेला गया था, तो ये आपका रॉयल चैलेंजर बैंगलोर और दिल्ली कैपिटल्स के मध्य जो वो खेला गया था। और ये जो फाइनल मैच है 2024 का ये जो है कहाँ पर खेला गया था, तो ये जो आपका 17 मार्च 2024 को जो है नई दिल्ली के अरुण जेटली क्रिकेट स्टेडियम में जो वो खेला गया था। वहीं अगर मैं बता दूं कि दो, दो जो सीजन खेले गए ना डब्ल्यूपीएल के, इसमें पांच टीमों ने जो वो भाग लिया है। और अगर बात कर ले कि फाइनल जो मैच है ये आपका सॉरी 2024 में डब्ल्यूपीएल का जो पहला मैच है ये किसके मध्य खेला गया था, तो देखिए 2024 का जो दूसरा सीजन हुआ था इसका जो पहला मैच है ना ये आपका मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स के मध्य जो वो खेला गया था। और कब खेला गया था, तो ये आपका 23 फरवरी 2024 को जो वो खेला गया था। और कहाँ पर और किस स्टेडियम में खेला गया था, तो ये जो आपका एम चिन्ना स्वामी स्टेडियम जो कि आपका बेंगलोर में है, यहाँ पर जो वो खेला गया था। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि टेट्राब्यूटाइल अल्कोहल का जो है आईयूपीएसी नेम पूछा गया था। तो देखिए टेट्राब्यूटाइल अल्कोहल का जो आईयूपीएसी नेम होता है ना वो आपका टू मिथाइल टू प्रोपेनॉल होता है। तो टू मिथाइल टू प्रोपेनॉल आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर बात कर ले टेट्राब्यूटाइल अल्कोहल का सूत्र अगर एग्जाम में पूछा जाए तो देखिए इसका जो सूत्र होता है ना वो आपका C S three whole thrice C dot O H होता है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा और आप कमेंट करके जवाब दीजिएगा कि आईयूपीएसी का जो है फुल फॉर्म क्या होता है, ये जो आप कमेंट करके जरूर जवाब दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि according to the 2011 census which state had the highest female work force participation rate in India, यानी 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में किस राज्य में जो है सबसे अधिक महिला कार्यबल की भा, कार्यबल भागीदारी जो है वो सबसे अधिक रहा था। तो देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे ज़्यादा जो फीमेल वर्कफोर्स पार्टिसिपेशन वाला जो राज्य रहा था ना, ये आपका हिमाचल प्रदेश रहा था। हिमाचल प्रदेश राज्य में महिला कार्यबल भागीदारी दर जो है ये लगभग आपका 44.84% रहा था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा एग्जाम में अगर पूछा जाए कि 2011 की जनगणना के अनुसार सभी भारतीय स्तरों पर कार्यबल भागीदारी दर महिलाओं का और पुरुषों का जो ये कितना प्रतिशत रहा था, तो देखिए अगर महिलाओं की बात कर ले तो ओवरऑल जो है ये आपका 25.51% रहा था और पुरुषों के लिए जो आपका जो भागीदारी रहा था वो आपका 53.26% रहा था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि गगन नारंग ने जो है शूटिंग में कौन सा मेडल जीता था। तो देखिए गगन नारंग की बात कर ले तो ये जो आपका शूटिंग खेल से संबंधित है और ये जो आपके 2012 का जो आपका ग्रीष्मकालीन ओलंपिक हुआ था ना, जो कि आपका लंदन में आयोजित किया गया था, और गगन नारंग ने जो है इस ओलंपिक में पुरुष के 10 मीटर एयर राइफल आयोजन में जो है ये भारत की तरफ से जो है ये ब्रॉन्ज मेडल यानी कांस्य पदक जो वो जीते थे। तो ब्रॉन्ज मेडल आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। लेकिन कुछ बच्चों ने बताया कि यहाँ पे वर्ष जो है वो पूछा गया था। तो देखिए गगन नारंग ने जो है आपका राइफल में जो है ये जो कांस्य पदक है ना ये 2012 के जो है लंदन ओलंपिक में जीता था। तो अगर वर्ष पूछा गया था तो 2012 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि 2012 के लंदन ओलंपिक में ही जो है साइना नेहवाल ने जो है बैडमिंटन में जो है ये ब्रॉन्ज मेडल जीती थी। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा अगर 2024 की अगर ओलंपिक की बात कर ले तो देखिए 2024 में जो आपका ओलंपिक है ये आपका पेरिस फ्रांस में आयोजित किया गया है और इसमें शूटिंग में भारत के, के जो है तीन जो है वो पदक आए हैं और वो तीन पदक जीतने वाले विजेता का नाम आपको ध्यान में रखना है। जैसे कि मनु भाकर ने जो है women's ten metre air pistol में जो है ये कांस्य पदक जीती है। इसके अलावा मनु भाकर और सरबजोत सिंह ने जो है टेन मीटर एयर पिस्टल मिश्रित टीम में जो है ये कांस्य पदक जीते हैं। वहीं स्वप्निल कुसाले ने जो है पुरुष के 50 मीटर राइफल थ्री पी में जो है ये ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। वहीं अगर पेरिस ओलंपिक 2024 की बात कर ले तो भारत जो इसमें छः पदक जो वो जीता है और छः पदक में एक आपका सिल्वर और पाँच जो वो ब्रॉन्ज मेडल जीता गया है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि when water is passed through electrolysis then which reaction occurs, यानी जब पानी इलेक्ट्रोलाइसिस के माध्यम से पारित किया जाता है ना तो ये जो है कौन सी प्रतिक्रिया जो वो होता है। तो देखिए जब भी पानी इलेक्ट्रोलिसिस के माध्यम से जब पारित किया जाता है ना तो यह आपका डिकम्पोजिशन रिएक्शन यानी अपघटन अभिक्रिया का जो वो उदाहरण होता है। तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और ऑप्शन में आपका double displacement, displacement reaction, decomposition reaction, इस प्रकार से ऑप्शन जो वो दिया गया था। तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। उदाहरण के तौर पर मैं आपको बता देता हूँ, एक आपको रिएक्शन देकर भी बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर टू एस टू ओ, ये जो आपका टू एस टू बन रहा है प्लस ओ टू बन रहा है, यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं इस रिएक्शन में कि पानी के जो दो अणु है ना और दो हाइड्रोजन और एक जो है ऑक्सीजन गैस जो है वो बनाता है। तो ये आप जो है रिएक्शन जो वो ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि जो चिटगोंग आर्मरी रेड यानी जो चटगांव शस्त्रागार जो छापा हुआ था ना, ये कब हुआ था? तो देखिए ये जो आपका चिटगोंग जो आर्मरी रेड है ना, ये आपका 18 अप्रैल 1930 को जो है ये आपका हुआ था। और इसके जो नेतृत्व है ये किसने किया था? तो इसका जो नेतृत्व है ना ये भारत के महान क्रांतिकारी सूर्य सेन ने जो इसका नेतृत्व जो वो किया था। तो 18 अप्रैल 1930 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और देखिए मैं आपको बता दूं कि सूर्य सेन को ही जो है ये आपके मास्टर दा के नाम से भी जो वो जाना जाता है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि अलाउद्दीन खिलजी के तहत दक्षिण भारत अभियान का सेनापति जो है ये कौन था? कुछ बच्चों ने इस क्वेश्चन को बताया है और कुछ बच्चों ने क्वेश्चन ये बताया था कि अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में दक्षिण में सबसे पहला जो आक्रमण है ना ये कहाँ पर किया गया था। तो देखिए मैं दोनों क्वेश्चन का आंसर जो आपको दे देता हूँ। तो देखिए अलाउद्दीन खिलजी के तहत दक्षिण भारतीय अभियान का जो सेनापति था ना ये मलिक काफूर था। तो मलिक काफूर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ये जो मलिक काफूर है ना ये अलाउद्दीन खिलजी का जो है ये दूसरा और सबसे शक्तिशाली शासक था। और काफूर ही जो है ये आपका ताज अल दीन इज उल दवाला के नाम से भी जो वो जाना जाता है। एग्जाम में यहाँ से एक प्रश्न पूछा जाता है, पूछा ये जाता है कि ताज अल दीन इज अल दावला के नाम से जो ये किसे जाना जाता है, तो ये आपके मलिक काफूर को जो वो जाना जाता है। अब दूसरे क्वेश्चन की ओर देखें तो अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में दक्षिण में जो सबसे पहला जो आक्रमण है ना ये 1303 ईस्वी में जो है ये तेलंगाना पर जो वो आक्रमण किया गया था। तो अगर ये पूछा गया था तो 1303 तेलंगाना आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
इसके अलावा अलाउद्दीन खिलजी की बात कर ले तो देखिए इसका जो शासनकाल है ये बारह सौ छियानवे से लेकर जो है तेरह सौ सोलह ईस्वी तक रहा था। और अलाउद्दीन खिलजी ने अपनी जो राजधानी है ना ये तेरह सौ तीन ईस्वी में जो है अपनी राजधानी जो है वो सीरी के जो न्यू है वो रखा था। और इसने सीरी राजधानी की आवश्यकता को पूरा करने के लिए जो है हौज खास नामक एक जलाशय का निर्माण भी जो वो करवाया था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिए। इसके अलावा एग्जाम में पूछा जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी ने अपने शासन काल के दौरान जो है कितने कर लगाए थे। तो देखिए अलाउद्दीन खिलजी ने अपने शासन काल के दौरान जो है वो तीन कर जो है वो लगाए थे। और वो तीन टैक्स कौन कौन से थे, तो पहला आपका जजिया कर, सेकंड आपका घराई कर और थर्ड आपका जकात कर जो है वो शामिल था। इसके अलावा दक्षिण भारत में सैन्य अभियान शुरू करने वाला भी जो शासक था ये अलाउद्दीन खिलजी ही जो वो जो है वो शुरू किया था। और इसे जो समाप्त है ना ये मोहम्मद तुगलक के द्वारा जो वो किया गया था। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में ये कहा गया है कि राज्य की कार्यपालिका शक्ति का जो इस्तेमाल है ना वो इस तरह से किया जाना चाहिए कि इससे केंद्र सरकार की कार्यपालिका शक्ति पर कोई असर ना पड़े और इसके अलावा केंद्र सरकार को जरूरत पड़ने पर जो है किसी राज्य सरकार को निर्देश देने का जो वो अधिकार प्राप्त हो। तो देखिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ सत्तावन में जो है कुछ मामलों में राज्यों पर संघ के नियंत्रण के बारे में जो वो बताया गया है और जिसमें आपका बताया गया कि राज्य कार्यपालिका शक्ति का इस्तेमाल इस तरह से किया जाएगा कि इसमें केंद्र सरकार की कार्यपालिका शक्ति पर जो है कोई भी असर ना पड़े और इसके अलावा केंद्र सरकार को जरूरत पड़ने पर किसी राज्य सरकार का निर्देश देने का जो है वो अधिकार प्राप्त हो। तो अनुच्छेद दो सौ सत्तावन आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि which Manipuri classical dancer opened the Govind ji nut sorry Nartanalaya dance school for women in Imphal, यानी किस मणिपुरी शास्त्रीय नृत्यांगना ने जो है इम्फाल में महिलाओं के लिए गोविंद जी नर्तनालय नृत्य विश्वविद्यालय जो वो खोले थे। तो देखिए यहाँ पर जब भी आपको क्वेश्चन मणिपुरी शास्त्रीय नृत्य से आ जाना तो देखिए आपको देख लेना है कि मणिपुरी शास्त्रीय नृत्य से जो है कौन कौन कलाकार जो है वो संबंधित है। तो ऑप्शन में आपका गुरु बिपिन सिंह दिया गया था। तो देखिए गुरु बिपिन सिंह मणिपुरी नृत्य का जो इन्हें जनक माना जाता है और इन्होंने ही जो है आपके इम्फाल में महिलाओं के लिए गोविंद जी नर्तनालय नृत्य विश्वविद्यालय जो वो खोले थे। तो गुरु बिपिन सिंह आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि गुरु बिपिन सिंह ही जो है उन्नीस सौ बहत्तर में कलकत्ता में जो है मणिपुरी नर्तनालय नृत्य विश्वविद्यालय भी जो वो बनाए थे। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि easterly jet stream blows in which latitude, यानी पूर्वी जो जेट धारा है ना ये किस अक्षांश में जो वो बहता है। तो देखिए पूर्वी जो जेट धाराएं हैं ना ये 8 डिग्री से 35 डिग्री उत्तरी अक्षांश के बीच जो वो बहता है। तो 8 डिग्री से 35 डिग्री में जो भी आपका ऑप्शन में दिया गया होगा वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और ये जो जेट धाराएं होते हैं ना ये आपके भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून से जो वो जुड़ी हुई होती है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि in which region does Loo flow, यानी लू जो है ये किस क्षेत्र में बहता है। तो देखिए लू की बात कर ले तो ये जो आपका पश्चिम से आने वाली एक तेज धूल भरी गर्म और शुष्क हवा होती है और ये जो आपका लू लू है ना ये मई और जून के महीने में सबसे ज़्यादा चलता है। और ये कहाँ पर चलता है सबसे ज़्यादा, तो ये आपका राजस्थान राज्य में चलता है। और ये जो आपका लू है ना ये आपका उत्तर भारत और पाकिस्तान के पश्चिमी भारत गंगा के जो है मैदानी क्षेत्र में जो वो चलता है। तो ऑप्शन में अगर आपका नॉर्थ वेस्ट दिया गया होगा तो नॉर्थ वेस्ट जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि 2020 में लता मंगेशकर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था। किसी ने बताया 2022 का पूछा गया था, किसी ने बताया 2023 का पूछा गया था। तो देखिए मैं सारा आपको बता देता हूँ कि 2020 में जो लता मंगेशकर पुरस्कार है ना ये आपके संगीत निर्देशक आनंद मिलिंद को जो वो सम्मानित किया गया था। तो 2020 का अगर पूछा गया था तो आनंद मिलिंद आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। 2021 का अगर पूछ ले तो देखिए 2021 में आपके लता मंगेशकर पुरस्कार से जो है ये कुमार सानू को जो वो सम, जो है वो सम्मानित किया गया है। वहीं अगर बात कर ले लता मंगेशकर दीनानाथ पुरस्कार से अगर पूछा जाए तो देखिए 2022 में लता मंगेशकर दीनानाथ पुरस्कार पाने वाले जो है पहले जो व्यक्ति है ना ये आपके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। तो 2022 का अगर पूछा जाए तो नरेंद्र मोदी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। 2023 का अगर पूछा जाए तो ये आपका आशा भोसले को जो वो सम्मानित किया गया है। 2024 में जो है अमिताभ बच्चन को जो है इसे सम्मानित किया गया है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि डीपीएसपी यानी भारतीय संविधान के राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांत से जो है आपका स्टेटमेंट बेस्ड जो है वो प्रश्न पूछा गया था, जिसमें पूछा गया था कि डीपीएसपी जो है आ, आपको जो है वो सही कथन जो है वो बताना था डीपीएसपी के बारे में। तो एक ऑप्शन आपका दिया गया था कि डीपीएसपी जो है ना ये आपका नॉन जस्टिसेबल है यानी गैर न्याय संगत है। तो ये जो ऑप्शन था ना वो आपका डीपीएसपी के बारे में जो वो सही दिया गया है, क्योंकि जो आपका डीपीएसपी होता है ना ये आपका गैर न्याय संगत होता है। तो ऑप्शन जिस भी ऑप्शन में आपका नॉन जस्टिसेबल दिया गया होगा तो ये वाला ऑप्शन जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका गैर न्याय संगत के बारे में किस अनुच्छेद में बताया गया है, तो देखिए अनुच्छेद सैंतीस के अनुसार डीपीएसपी में निहित प्रावधान किसी भी अदालत द्वारा लागू नहीं किया जा सकेंगे। फिर भी ये सिद्धांत जो है देश के शासन में मौलिक है और कानून बनाने में इन सिद्धांतों को जो लागू करना ये जो आपका राज्य का कर्तव्य होगा। ये जो आपका अनुच्छेद सैंतीस में जो वो कहा गया है। तो अगर अनुच्छेद पूछा गया था तो अनुच्छेद सैंतीस आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा डीपीएसपी का जो उल्लेख है यह आपका संविधान के भाग चार और अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक जो वो शामिल है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। और डीपीएसपी का जो प्रावधान है ना ये आपके आयरलैंड देश के संविधान से लिया गया है, तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि fundamental unit of nature is, यानी प्रकृति का जो है मूल इकाई पूछा गया था। तो देखिए प्रकृति का जो मूल इकाई है ना ये आपका पारिस्थितिकी तंत्र है यानी इकोसिस्टम है। तो इकोसिस्टम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि which of the following associated with the Tana Bhagat movement, यानी निम्नलिखित में से जो है कौन ताना भगत आंदोलन से जो वो जुड़े हुए हैं। तो देखिए अगर ताना भगत आंदोलन की बात कर ले तो ये जो आपका ताना भगत आंदोलन है ना, ये आपका अप्रैल 1914 में शुरू हुआ था और 1919 में जो है ये आपका खत्म हो गया था। और ये जो आंदोलन है ना, ये आपका बिहार में शुरू हुआ था और इस आंदोलन का जो मकसद था ना, वो उरांव जनजाति को सामाजिक आर्थिक भेदभाव से जो वो मुक्त करना था। तो I think आपका जो है जनजाति के बारे में ही पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन जो है, कौन सी जनजाति जो है ताना भगत आंदोलन से जुड़ा हुआ है। तो देखिए ये जो आपका जनजाति का नाम है ना, वो आपका उरांव जनजाति है। तो अगर जनजाति पूछा गया था तो उरांव जनजाति आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर बात कर ले ताना भगत सॉरी ताना ताना भगत आंदोलन का जो नेतृत्व है ये किसने किया था, तो देखिए ताना भगत आंदोलन का जो नेतृत्व है ना, ये जतरा भगत ने जो वो किया था और जतरा भगत को ही जो है ये ताना भगत के नाम से भी जो वो जाना जाता है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि to signify the achievement of the green revolution a stamp was released by the prime minister mister Indira Gandhi, this stamp was entitled as, यानी हरित क्रांति की उपलब्धियों को दर्शाने के लिए तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी के द्वारा जो है एक डाक टिकट जो है वो जारी किया गया था और इस स्टाम्प का जो है वो नाम पूछा गया था। तो देखिए हरित क्रांति की उपलब्धियों को दर्शाने के लिए जो है प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी के द्वारा जो है एक टिकट जारी किया गया था, डाक टिकट, और उस स्टाम्प का जो नाम था ना वो आपका वीट रिवॉल्यूशन था, यानी जो आपका गेहूं क्रांति था। और इसे जो है कब जारी किया गया था, तो ये आपका जुलाई 1968 में जो वो जारी किया गया था। तो वीट रिवॉल्यूशन आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर ग्रीन रेवोल्यूशन यानी हरित क्रांति की बात कर ले तो देखिए हरित क्रांति शब्द का जो पहली बार प्रयोग है ना, ये विलियम गॉड के द्वारा जो वो जो आपका इसका प्रयोग जो वो किया गया था। और सबसे पहले जो हरित क्रांति की शुरुआत है ना विश्व में, ये आपका मैक्सिको देश से जो इसकी शुरुआत जो वो किया गया था। और भारत में हरित क्रांति की जो शुरुआत है ना, ये आपका उन्नीस सौ पैंसठ सड़सठ में जो वो किया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा बात कर ले विश्व में आपके हरित क्रांति के जनक के रूप में जो ये किसे जाना जाता है, तो ये आपके नॉर्मन बार्लो को जो है वो जाना जाता है। और भारत में हरित क्रांति के जनक के रूप में जो है ये आपके एम एस स्वामीनाथन को जो है वो जाना जाता है। और सबसे ज़्यादा जो हरित क्रांति पे फोकस किया गया था, किस फसल पर फोकस किया गया था, तो ये आपका गेहूं और चावल पे जो है वो सबसे ज़्यादा जो वो फोकस किया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर जॉन्डिस का जो है सिम्टम्स पूछा गया था, यानी पीलिया के जो है लक्षण पूछे गए थे। तो देखिए पीलिया के कुछ लक्षण ये हैं कि त्वचा और आंखों का जो है वो पीला हो जाता है। पीलिया जब आपको हो जाएगा ना तो ये आपका त्वचा और आंखों का जो है वो पीलापन जो है वो देखने को मिलता है। उसके बाद आपको बुखार लगता है, भूख भी नहीं लगता है, और जीभ मचलना और कभी-कभी जो उल्टी भी इस इसमें होता है पीलिया रोग में। इसके अलावा पीलिया में आपका सिर में भी जो वो दर्द होता है। इसके अलावा पेशाब जो है वो पीला आता है। पेट के ऊपरी दाहिने हिस्से में जो है ये आपका लगातार जो वो दर्द होते रहता है। तो ये सभी जो आपके पीलिया के जो वो लक्षण है। तो ऑप्शन में आपका एक दिया गया था कि त्वचा और आंखों का जो वो पीला होना होता है, तो ये वाला ऑप्शन जो दिया गया था ना, ये जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि what is the relation between money and interest rate, यानी मुद्रा आपूर्ति और ब्याज दरों में जो है ये किस प्रकार का जो वो संबंध होता है। तो देखिए मुद्रा आपूर्ति और ब्याज दरों में जो है ये आपका विपरीत संबंध यानी इनवर्स रिलेशनशिप होता है। तो ऑप्शन में आपका इनडायरेक्ट दिया गया था, तो इनडायरेक्ट आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। मैं आपको बता दूं कि जो आपका मुद्रा आपूर्ति और ब्याज दरों में जो है आपका इनवर्स रिलेशनशिप यानी एक उल्टा रिश्ता होता है। यदि किसी देश की अर्थव्यवस्था में धन की आपूर्ति अधिक है तो ब्याज दर में जो वो कमी हो जो है हो जाएगा, और यदि मुद्रा सॉरी मुद्रा आपूर्ति कम है तो इसकी जो दरें हैं ना वो अधिक हो जाएगा। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ रहा था कि बिहार में छठ पूजा के दौरान की जाने वाली प्रार्थनाएं ये जो है किसे समर्पित है, यानी किस भगवान को समर्पित है। तो देखिए बिहार में जो आपका छठ पूजा किया जाता है ना, इसमें जो आपका जो ये प्रार्थनाएं की जाती है ना, ये सूर्य भगवान को जो वो समर्पित है। तो सूर्य भगवान आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि बिहार में जो आपका छठ पूजा मनाया जाता है ना, ये किस देवता को समर्पित है, तो ये आपके सूर्य और छठी मैया, जिन्हें माँ षष्ठी या फिर उषा के नाम से भी जाना जाता है, इनको जो है ये समर्पित है। और ये जो आपका जो त्यौहार है ना, ये आपका कठोर और सख्त तरीके से भी जो वो मनाया जाता है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जो आपके सूर्य भगवान की दो पत्नियां थी ना, जिनका नाम उषा और प्रत्युषा था, ये जो आपके दो पत्नियां थी और ये जो है सूर्य देवता की ऊर्जा जो है वो माना जाता है। और आप देखे होंगे कि जो आपका छठ पूजा होता है ना, उसमें आपका एक तो शाम को अर्घ्य दिया जाता है और एक आपका जो है सुबह का अर्घ्य जो है वो दिया जाता है। तो देखिए जो आपका शाम का जो अर्घ्य दिया जाता है ना, या जी जो अंतिम किरण होता है ना, वो प्रत्युषा को जो वो पहली भेंट जो है वो दिया जाता है, यानी सूर्यदेव की जो पत्नी है ना प्रत्युषा को, इनको जो है पहली भेंट जो है वो दिया जाता है। और सुबह का जो अर्घ्य होता है ना, ये उषा को जो वो दिया जाता है, जो कि आपका सूर्य की जो पहली किरण होता है उसे यानी उषा को जो वो दिया जाता है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट को अगर बात कर ले अन्य महत्वपूर्ण त्यौहार और उनके राज्य के बारे में, जैसे कि दशहरा, उगादी, दक्कन महोत्सव और ब्रह्मोत्सवम, ये सभी जो त्यौहार है ना, ये आपके आंध्र प्रदेश राज्य में मनाए जाते हैं। अरुणाचल प्रदेश के त्यौहार की बात कर ले तो देखिए रेह, बुरी बूट, मायोको, द्री, पोंगटू, लोसार, मुरुंग, सोलंग, मोपिन, मोनपा उत्सव, ये सभी आपके अरुणाचल प्रदेश राज्य में मनाए जाते हैं। इसके अलावा अगर असम की बात कर ले तो देखिए अम्बुबाची मेला, भोगाली बिहू, बैसाख देहिंग पटका, ये सभी आपके असम राज्य में मनाए जाते हैं। छठ पूजा और बिहुला, ये जो आपके बिहार राज्य में मुख्य रूप से मनाए जाते हैं। छत्तीसगढ़ में जो आपका माघी पूर्णिमा और बस्तर दशहरा जो है ये आपका छत्तीसगढ़ में मनाया जाता है।
गोवा की बात कर ले तो सनबर्न फेस्टिवल और लादेन, इसके अलावा मंडो, ये सभी जो आपके गोवा राज्य में मनाए जाते हैं। गुजरात में आपका नवरात्रि, जन्माष्टमी, कच्छ उत्सव और उत्तरायण, ये सभी आपके गुजरात में मनाए जाते हैं। हिमाचल प्रदेश की बात कर ले तो देखिए राख दुमनी गोची महोत्सव, ये आपके हिमाचल प्रदेश के हैं। हरियाणा में आपका बैसाखी मनाया जाता है। जम्मू कश्मीर में हर नौमी, छरी, बहु मेला और दुस्मोचो, ये आपके जम्मू कश्मीर में मनाए जाते हैं। झारखंड में आपका करम उत्सव, होली, रोहिणी, तुसु, ये सभी त्यौहार जो आपके झारखंड में मनाए जाते हैं। मैसूर दशहरा और उगादी जो है ये आपका कर्नाटक राज्य में मनाया जाता है। केरल में आपके ओनम और विशु जो वो मनाया जाता है। इसके अलावा आप सभी राज्यों का जो है उत्सव और त्यौहार जो वो देख लीजिएगा और इसका पीडीएफ जो है मैं आपको टेलीग्राम पर भी जो वो अपलोड कर दूंगा और टेलीग्राम का जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि टांका और कुंडा वर्ष जो सॉरी टांका और कुंड जो जल वर्षा जल संचयन प्रणाली है ना, जो कि एक ऐसी संरचना है जिसका उपयोग जो है आमतौर पर निम्नलिखित में से किस राज्य में किया जाता है। तो देखिए टांका और कुंड वर्षा जल संचयन प्रणाली का एक संरचना है और इसका जो उपयोग है ना आमतौर पर ये आपका राजस्थान राज्य में किया जाता है। तो राजस्थान आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि तमिलनाडु भारत का पहला राज्य है जिसने पूरे राज्य में जो है सभी घरों की छत पर वर्षा जल संचयन संरचना को जो है वो अनिवार्य कर दिया है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि एक जो आपका मन्ना डे से जो वो प्रश्न पूछा गया था, एग्जैक्टली मुझे प्रश्न नहीं मिल पाया, लेकिन मैं आपको बता दूं कि मन्ना डे जो है ना ये आपके एक प्रसिद्ध भारतीय पार्श्व गायिका यानी इंडियन प्लेबैक सिंगर हैं और एक जो आपके संगीत निर्देशक और संगीतकार भी थे। तो ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा मन्ना डे के बारे में। इसके अलावा अगर इनके पुरस्कार की बात कर ले तो इन्हें 1971 में जो है भारत सरकार के द्वारा पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था और इन्हें 1972 में जो है मेरा नाम जोकर के लिए सर्वश्रेष्ठ पार्श्व गायिका का जो है फिल्म फेयर पुरस्कार से भी जो वो सम्मानित किया गया था। इसके अलावा मन्ना डे को जो है 1985 में जो है आपके लता मंगेशकर अवार्ड से भी जो वो सम्मानित किया गया जो था, जो कि आपका मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा जो ये आपका दिया जाता है लता मंगेशकर पुरस्कार, तो इन्हें 1985 में जो वो सम्मानित किया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ रहा था कि राजा महेंद्र प्रताप सिंह स्टेट यूनिवर्सिटी ये जो है कहाँ पर है। तो देखिए राजा महेंद्र प्रताप सिंह स्टेट यूनिवर्सिटी की बात कर ले तो ये जो आपका उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में है, जो कि आपका एक सार्वजनिक विश्वविद्यालय है। तो अलीगढ़ आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट अगर बात कर ले इंग्लिश के बारे में तो देखिए बर्सर्क का जो आपका एंटोनिम पूछा गया था, अब्यूंडेंट का जो आपका सिनोनिम पूछा गया था, अबेंडेंट का जो वो आपका सिनोनिम पूछा गया था। इसके अलावा अगर आइडम की बात कर ले तो देखिए ब्लेसिंग इन डिस्गाइज sorry blessing in disguise और ब्रेक ए लेग, इसका जो आइटम जो वो पूछा गया था। तो इतने प्रश्न जो है इंग्लिश के मुझे मिल पाए थे और जीके जीएस के प्रश्न मिल पाए थे, जो कि मैंने आपको 100% एक्यूरेट जो है एनालिसिस दिया है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह एसएससी के किसी भी एग्जाम का रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.